बिस्मिल्लार रामाल रहीम करहाल चालें आप सब के और कैसी चल रहें गर्मिया और खासतोर से रमजान के लिए मैं आज बहुत मज़ेदार सा खटा मीटा से शर्बत लेकर आई हूं कैरी का शर्बत जिसको कहते हैं हम पन्ना भी बोलते हैं इसके लिए कालर नमक नमक और ची अच्छी कहरेया लिए पांच चै चे हदाद हैं इसको हम पहले चील लेंगे अच्छी ताय से और इसके चोटे-टोड़े कर लेंगे हम फिर इसको बॉयल करेंगे इसको चल के हो ताट देंगे बहुत मज़ेदार सा और गर्मी के रिए बहुत फाइदे बनें बहुत वी ग चोटी चोटी ठुकड़ों में हम इसे काट लेंगे और जो इस केंदर के बीजे उने निकाल देंगे अलग कर देंगे इसी तरीखे से साथ लिए हम छील के और काट लेंगे ये देखें मैंने पीसिस कर लिए हैं अब इसको मैं थोड़े से पानी में बॉइल करूँगी हम अच्छी तरफ से हम इसे बॉइल कर लेंगे ये एक कप पानी मैंने इसमें डाल दिया है और ये थोड़ा से और डाला है लेकिन अगर आप चाहें तो एक कप भी डालने तो जादा बैदर है लेकिन मैंने जाद जादा जादा इसलिए और अच्छी तरह गल जाएं तो एक कप में भी गल जाएंगी और इससे हम वाइल कर लेंगे तक्रिमान में पांच से दस मेंट के लिए ये देखें अच्छी तरह वाइल हो गएंगे हमने इसका पानी खुश्च किया है अब हम इसे ग्राइंडर में डाल कर लेंगे कर लेंगे तो जो भी जाल वगरा होते हैं वह सब पिस जाएं और निकल जाएं के बिल्कुल में स्मूध बन जाएं इसका मिक्स्चर अब इसमूध सा इस मिक्स्चर तैयारे के रियों का अब चाहाएं तो इसे जादा जाद में में से ब्रत्रों कॉञटिटिय में बनांके बना के रख सकते हैं जादा जंट यह ले सकते हैं तो वह जाद बनीगा बने सीरा देने चीनी का ये जब बिल्कुल शकर के दाने खतम हो जाएगा निपक जाएगा शीरा सा हो जाएगा जब तक हम इसे पकाएंगे कि अधर कोसे कहने ही जाए म।र्ल तक हमाने मिक्सहिन्य घाड़ा यहारे है Canine का शीर साधिक है अब हम इसमें कैर्यिया हो हमने कना कि थी कि गोंबढ़ें लिंगे कर्मियों के लिए तो यह खास तोफ़ा है यानि इसको पीके आपको कर्मिय बिल्कुल भी नहीं लगेगी बहुत मज़दार होता है और हमाई सहथ के लिए अच्छा हादसम होता है जब भी तबियत भारी हो आप इसको पी ले हैं अच्छा होता है और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें जो बैल आइकॉन का है वह जरूर पैस किया करें ताके नहीं आने वाली वीडियो मिल सकें आपको मैं बहुत दिनों बाद आज वीडियो में राण मुल्ट कर रही हूं किके मेरी कुछ त अब इन्शालला बनाती रहूंगी रमजान के लिए आप लों के लिए अच्छा एच्छी रैसिपीस बहुत साई रैसिपीस जमा हो गएंगे में पास बहुत मज़दार मज़दार यह देगा हम थोड़ा सा एक पिंच का रिवस में जर्दे का रख भी डालें इसके कलर के हमारा कलर अच्छा सा जाए शर्बत का यह कलर फूड कलर हमाया होता है घरों में अक्सर रख रहता है बिर्यानी वगारा के लिए तो हम भी यूज कर सकते हैं कि देहें कितना और इससा टैंग जैसा कलर हो गया इसका अब हम इसमें जायखे के लिए कालर नमक डालेंगे चमचा आप अपने हजब जायखे डाल सकते हैं यह इससे बहुत अच्छा और यानि हाजम सा बन जाता है यह शर्बत मज़िदार सा खट मिट्टा सा अब इसमें सुफएद नमक भी शामिल करेंगे थोड़ा सा गारा हो की फट्ञा कर ली ऑफी मां के दिखांगी अब पुछार बहुत मज़िदार सा बनता है जब यह अब वझा बादा हो जाएगा मिक्शर में दिखे हम इसे कर देंगे चूले को और यख़ा या गारदा क्षाव अब इसमें में पानी डालूंगी दोनों ग्लासों में तंडा और इसमें हमारी शामिल है नमक चकर सब मिला हुए इस शर्बत में इसलिए हमें सिर्फ आइस क्यूब्स डाजने होंगे और यह हमारा तयार रेडी हो जाएगा शर्बत आप हजब जायखे इसमें डाल सकते हैं दो से तीन चार शम्मा जितने भी आपको अच्छा लगाए शर्बत को टेस्ट बहुत मसेदार और जायखेदार शर्बत होता है आप लोग ज़रूर ट्राइगा यह कर्मियों के लिए तो खास तोर से बहुत अच्छा है रोजएदार है यह बहुत मज़दार क्योंगे इसमें काल नमक है यानि हमें भारी पन महसूस नहीं होता है इसको पीने के पार है यह बहुत मज़दार सा कलरफुल समारा हम इस माइस क्यूब्स टाल देंगे शर्बत तया रहे है इस ड्रामाइस सहथ के लिए अच्छा है और हमें रिफ इस तरह से आप यह ट्राइट बोतल में रखके फ्रेज में रख सकते हैं जितने काफी अर्से तक यह चल जाता है कि देखें मज़दार सा शर्बत तयार है हमारा ठंडर हंडर सा गर्मी के मौसम में गर्मी का दुश मरें बहुत सादर आपको गर्मी लूग अगरा चल आप बीगे निकल जाएं इस पूई आपके पीलें तो गर्मी नहीं लगती है तो गर्मी का सरकाम हो जाता है बिस्मिल्लारमाण